मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में सावन मास की दुर्गा अष्टमी कब है? 12 या 13 अगस्त। ना हो कंफ्यूज, जानिए सही दिन व तारीख, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदी पंचांग के अनुसार प्रत्येक मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली अष्टमी के दिन मासिक दुर्गा अष्टमी का व्रत रखा जाता है। मासिक दुर्गा अष्टमी के दिन माता दुर्गा की पूजा अर्चना की जाती है। मासिक दुर्गा अष्टमी के दिन माता दुर्गा की पूजा उपासना करने से सभी प्रकार की मनोकामना की पूर्ति होती है। अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मासिक दुर्गा अष्टमी के दिन व्रती को शुभ मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके लाल व स्वच्छ वस्त्र धारण करें और व्रत का संकल्प लें और पूजा स्थल को अच्छे से साफ सफाई करके गंगा जल का छिड़काव करें और पूजा स्थल पर लकड़ी की चौकी या लाल रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर माता दुर्गा की मूर्ति या फोटो स्थापित करें और माता दुर्गा को 16 श्रृंगार की वस्तुएं अर्पित करें। माता दुर्गा को लाल वस्त्र, लाल पुष्प और मौसमी फलों को अर्पित करें। इसके बाद माता दुर्गा को मिठाई, नारियल आदि का भोग लगाएं और माता दुर्गा की आरती करते हुए कथा और दुर्गा चालीसा का पाठ करें। इसके बाद एक बार फिर शाम को स्नान आदि करके माता दुर्गा की पूजा अर्चना करें। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में सावन मास की दुर्गा अष्टमी 13 अगस्त दिन मंगलवार को मनाई जाएगी। पूजा का शुभ मुहूर्त है 13 अगस्त 2024 को सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 12 अगस्त 2024 को सुबह सात बजकर पचपन मिनट पर। अष्टमी तिथि समाप्त होगी 13 अगस्त 2024 को सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट पर।